हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे prashnavali 1a ka saval नंबर 9। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, न्यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग होता है वो क्या होता है, किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में होता है। तो देखिए यहाँ पर हमें दर्शाना क्या है कि जो कोई भी कोई भी धनात्मक जो पूर्णांक होता है उसका जो वर्ग होता है वो क्या होता है, थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में होता है। ये हमको सिद्ध करना है। अब देखिए यहाँ पर इसके लिए सबसे पहले आप क्या करिए, यहाँ पर क्या कह रहा है, किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग। अब हमें पता ही नहीं है कि कौन सा धनात्मक पूर्णांक है, तो कोई भी मान लीजिए पूर्णांक। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखिए माना या मान लीजिए, सबसे पहले आप मान लीजिए कि यक्स कोई है, यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है, इसको कोई धनात्मक पूर्णांक मान लीजिए। ये क्या है, एक कोई धनात्मक पूर्णांक है। अब जब यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है तो हम इसको लिख सकते हैं, इसको हम इस रूप में भी लिख सकते हैं थ्री क्यू या थ्री क्यू प्लस वन, इस रूप में भी लिख सकते हैं। अगर यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर हमें सिद्ध क्या करना है, किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, यानी इसका हमें वर्ग करना है और वर्ग करके हमें थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन इस इतना ही लेकर आना है। तो देखिए अगर अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर यक्स बराबर क्या हो जाएगा, थ्री क्यू हो जाएगा, ठीक। ये पूर्णांक है। अब हम इसका वर्ग करेंगे क्योंकि यहाँ पर वर्ग करने के लिए पूछ रहा है, तो वर्ग करेंगे और अगर वर्ग करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर और यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ और यहाँ पर नौ हो जाएगा नौ क्यू स्क्वायर। अब देखिए नौ को किस तरह से हम लिख सकते हैं, तो यानी यहाँ पर लिख सकते हैं तीन गुणे तीन क्यू स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए अब यहाँ पर लिखिए यक्स स्क्वायर और यहाँ पर लिखिए थ्री और इसके स्थान पर इसके स्थान पर एम लिखिए, एम। और यहाँ पर जब एम लिखेंगे तो यहाँ पर आप लिख बोल सकते हो कि जहाँ एम बराबर क्या है, थ्री क्यू स्क्वायर, यानी थ्री क्यू स्क्वायर की जगह हमने एम लिख दिया, तो इसलिए यहाँ पर लिखेंगे जहाँ एम बराबर थ्री क्यू स्क्वायर, इसके स्थान पर एम लिख देंगे। तो यहाँ पर देखिए थ्री, यहाँ पर यहाँ पर देखिए यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है और देखिए यहाँ पर हमें सिद्ध क्या करना है, यानी किसी धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग होता है वो क्या होता है, थ्री एम होता है या फिर थ्री एम प्लस वन के रूप में होता है। तो देखिए पहला तो हमने सिद्ध कर दिया, ठीक। यहाँ पर इसका वर्ग है, धनात्मक पूर्णांक है और इसका वर्ग कितना हुआ, थ्री एम हुआ, ठीक। और जहां पर आपको इस तरह लिख देना है। अब इस तरह से इसको भी इसी तरह से हम यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर देखिए यक्स बराबर क्या हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस वन, ठीक। अब इसका हम जब वर्ग करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, जब वर्ग करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर और उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए इसको a मान लीजिए, इसको b, तो ये क्या हो जाएगा a प्लस बी का होल स्क्वायर। अब इसको सूत्र से हम तोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या होता जाएगा, नौ क्यू स्क्वायर, और यहाँ पर यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा v का स्क्वायर, यानी इसका वर्ग करेंगे एक ही हो जाएगा, और यहाँ पर टू इंटू थ्री क्यू गुणे वन। तो देखिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, इसको हम इसके साथ ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें कामा लेना है। तो यहाँ पर यक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, इसको नौ को क्या लिख सकते हैं हम, three into three Q square, ठीक। और यहाँ पर प्लस क्या है, plus two into three Q गुणे वन प्लस, और यहाँ पर जो एक है इसको यहाँ पर लिखिए। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों में हमें कामा क्या मिल रहा है, तो यहाँ पर अगर हम कामा लेंगे तो यहाँ पर देखिए इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन, अगर हम तीन कामा लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए थ्री क्यू स्क्वायर बचेगा और यहाँ पर प्लस क्या बचेगा, यहाँ पर क्या बचेगा, दो, दो बचेगा और दो क्यू बचेगा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ तीन निकला है, दो क्यू बचेगा और यहाँ पर प्लस का वन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए अब यहाँ पर लिखिए यक्स स्क्वायर बराबर और इसके स्थान पर की एम मान लीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री एम और यहाँ पर ये प्लस एक लिखा हुआ है, इसको लिख दीजिए, ठीक। तो देखिए और यहाँ पर लिख दीजिए जहाँ एम बराबर एम बराबर three Q square plus two Q, ठीक, ये हो जाएगा। तो बस यही आपको सिद्ध करना था। देखिए यहाँ पर क्या कहा था सवाल में, आपके देख लिखते देखिए यहाँ पर सवाल में क्या कहा था कि किसी धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग होता है, धनात्मक पूर्णांक हमने यक्स माना है, यानी यक्स का वर्ग, ये क्या होगा, थ्री एम या फिर थ्री एम प्लस वन के रूप में होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने सिद्ध कर दिया कि यहाँ पर इसका वर्ग जो है वो थ्री एम है और यहाँ पर जो है यक्स स्क्वायर है, यानी इसका जो वर्ग है ये भी थ्री एम प्लस वन, यानी इस रूप का होता है। यही हमें सिद्ध करना था, बस आपका सोल्यूशन यही है। चलिए इसी प्रकार का एक और सवाल देख लेते हैं। देखिए सवाल नंबर दस यहाँ पर है, न्यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दिखाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का जो घन होता है वो नौ एम, नौ एम प्लस वन या फिर नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है। देखिए सवाल वही है, सिर्फ यहाँ पर क्या बताया गया है, उस बार वर्ग और इस बार यहाँ पर घन दे दिया गया है और इसका अंक बदल जाएगा बस, और सवाल तरीका वही है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर भी सबसे पहले आप मान लीजिए कोई धनात्मक कि यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है, ठीक। अब देखिए जब यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री क्यू या फिर थ्री क्यू प्लस वन या फिर थ्री क्यू प्लस टू, इसी तरह से बढ़ाते चले जाएंगे, ठीक, हमें जितना ज़रूरत होगा, ठीक। ये क्या है, क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियर विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करना है, अगर हम उसका प्रयोग करेंगे तो जो धनात्मक पूर्णांक होता है वो थ्री क्यू और three Q plus one, three Q plus two इस रूप का होता है। अगर प्रमेयिका का प्रयोग हम करेंगे तो जो धनात्मक पूर्णांक होता है वो इसी रूप का होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जो न्यूक्लियर विभाजन प्रमेयिका है क्या होता है, ये होता है यक्स बराबर बी क्यू प्लस आर, ये इसका सूत्र होता है। तो यहाँ पर v के स्थान पर यहाँ पर कितना है, तीन है, और r का मान जो होता है वो जीरो एक दो इसी तरह से डैश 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 अनंत तक होता है, ठीक। तो ये होता है न्यूक्लियर विभाजन प्रमेयिका का सूत्र। और इसी के हिसाब से अगर x कोई धनात्मक पूर्णांक है और जो धनात्मक पूर्णांक का अगर हम न्यूक्लियर विभाजन प्रमेयिका से लिखेंगे तो ये थ्री क्यू या three Q plus one, three Q plus two इस रूप का होता है, इसलिए मैंने इसको लिख दिया है, ठीक। अब हमें क्या करना है, हमें सिद्ध करना है कि इसका जो घन है वो नौ एम या फिर नौ एम प्लस वन या फिर नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है, ये हमें सिद्ध करना है। अब हम क्या करेंगे, यक्स बराबर लिखेंगे थ्री क्यू लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसका घन करेंगे। उस बार हमने क्या किया था, वर्ग, और इस बार हमें घन करना है। जब घन करेंगे तो यक्स का पावर तीन हो जाएगा और यहाँ पर नौ त्रिक सत्ताईस हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को हम लिख सकते हैं नौ गुणे तीन और यहाँ पर क्यू की पावर थ्री, ठीक। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके स्थान पर हम एम मान लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा नौ एम, ठीक। पहला तो आपका सिद्ध हो गया। यहाँ पर लिख दीजिए जहां m बराबर कितना है, थ्री क्यू क्यूब, ये है, ठीक। अब इसके बाद दूसरा यहाँ पर लीजिए x बराबर थ्री क्यू प्लस वन, ठीक। अब इसका भी घन करिए क्योंकि हमें सिद्ध करना है कि इसका जो घन होता है वो इस रूप का होता है, इस रूप का होता है, ठीक। तो यहाँ पर आप इसका जब घन करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए इसका करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस क्यूब हो जाएगा, प्लस वन का क्यूब करेंगे वन ही होगा, और उसके बाद क्या होता है थ्री ए बी होता है, तो ए यहाँ पर थ्री क्यू ए बी हो गया और उसके बाद ब्रैकेट के अंदर थ्री क्यू प्लस वन होता है, ये आपका सूत्र होता है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, सत्ताईस क्यूब हो जाएगा प्लस वन प्लस तीन त्रिक का नौ और नौ त्रिक कितना हो जाएगा, सत्ताईस क्यू स्क्वायर हो जाएगा प्लस यहाँ पर तीन त्रिक का नौ और अंदर एक से गुणा करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, नौ क्यू होगा। ठीक, अब देखिए इतने को कामा हम लेंगे इसलिए इसको इसके साथ लिखिए और एक को पीछे कर दीजिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सत्ताईस क्यूब हो जाएगा प्लस यहाँ पर क्या है, सत्ताईस क्यू स्क्वायर प्लस और इसके बाद यहाँ पर क्या है, नौ क्यू प्लस वन, वन को पीछे कर दीजिए। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर हम यहाँ पर कितना नौ कामा ले रहे हैं, क्योंकि देखिए सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं, नौ गुणे थ्री क्यूब, इसको ऐसे हम लिख सकते हैं। ठीक, उसके बाद प्लस इसको भी हम लिख सकते हैं नौ गुणे थ्री क्यू स्क्वायर, और इसको लिख सकते हैं, इसको इसी तरह से लिखा रहने दो। ठीक, और हम क्या करेंगे, इतना कामा ले लेंगे इसमें से और यहाँ पर प्लस वन, इसमें से हम नौ कामा लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर नौ कामा लेते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री क्यू क्यूब हो जाएगा प्लस यहाँ से नौ चला जाएगा तो यहाँ पर थ्री क्यू स्क्वायर बचेगा और यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ क्यू बचेगा और यहाँ पर जाएगा प्लस वन हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, उसके बाद इसके स्थान पर पूरे के स्थान पर यहाँ पर एम मान लीजिए तो यहाँ पर प्लस वन हो जाएगा और यहाँ पर लिखिए जहाँ एम बराबर क्या हो जाएगा, three Q square plus three Q plus Q, ये हो जाएगा एम बराबर। ठीक, इसके स्थान पर हम क्या करेंगे, एम मान लेंगे, तो ये दूसरा नंबर भी सिद्ध हो गया आपका। ठीक, तो इस तरह से इसको भी, अब इसके बाद एक और यहाँ पर बचा है, देख लीजिए यहाँ पर हमें क्या सिद्ध करना है, नौ एम प्लस आठ इसके रूप का भी होता है, तो इसको कैसे सिद्ध करेंगे, देखिए यहाँ पर हम इसके यक्स बराबर यहाँ पर इतना लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, यक्स बराबर लिखेंगे थ्री क्यू प्लस टू, इसका क्या करेंगे, क्यूब करेंगे, यानी इसका घन करेंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसी तरह से हो जाएगा थ्री क्यू का अगर हम तीन बार गुणा करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सत्ताईस, और यहाँ पर हो जाएगा आठ, और यहाँ पर हो जाएगा थ्री ए बी होता है तो यहाँ पर थ्री बी ए हो जाएगा और यहाँ पर ए प्लस बी हो जाता है। ये सूत्र है ए प्लस बी का होल क्यूब का सूत्र है।
अब देखिए इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए इसको हम लिख सकते हैं नौ गुणे थ्री क्यूब प्लस, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पर नौ, यहाँ पर तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, नौ दून अठारह और अठारह तीन चौवन हो जाएगा, ठीक, अठारह तीन चौवन हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा चौवन और यहाँ पर क्यू क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा प्लस, यहाँ पर अठारह दून छत्तीस हो जाएगा और यहाँ पर क्यू और यहाँ पर जो आठ है इसको लिखिए यहाँ पर आठ, ठीक। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से नौ कामा लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा थ्री की क्यू क्यूब हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर नौ छक चौवन हो जाएगा और यहाँ पर क्यू स्क्वायर प्लस नौ चौक छत्तीस और प्लस आठ हो जाएगा। अब इसके स्थान पर एम मान लीजिए तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स क्यूब बराबर नौ एम प्लस आठ। ये भी देखिए आपका सिद्ध हो गया, यही आपको सिद्ध करना था। यहाँ पर लिख दीजिए जहाँ एम के स्थान पर आप इसको यहाँ पर लिख दीजिएगा, ठीक। तो इस तरह से आपको इसको सिद्ध करना था। ये हो गया प्रूव्ड दैट इति सिद्धम। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये दोनों सवाल समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें, और अगर आपको video पसंद आता है तो डोंट फॉरगेट टू लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब आप लाइक करते हो तो मुझे भी पढ़ाने में मज़ा आता है, और मज़ा इसलिए आता है क्योंकि मुझे भी लगता है कि मेरा पढ़ाया किसी को समझ में आ रहा है। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले video में। So thanks for watching and see you again in next video.